मोधी सरकार विकास और स्वक्षता के लागदावे क्यों ना करती हो पर हकीकत कुछ और ही है आज हम आपको यूपी के श्रावस्ती लिकर चलेंगे जहां पर सरकार की बहुत देश्य योजनाओ को कैसे पलीता लग रहा है ये दिखाएंगे साथ में ये भी दिखाएंगे कि गाउं का प्रधान किस तरीके से तानाशाही कर रहा है कि गरीब जनता परिशान है देखिए ये रिपोर्ट ये तस्वीर स्रावस्ती जिले के हरिहर पुर्रानी के बंकटवा गाउं की है जहां की राधा अपने राग से लोगों को मोह रही है लेकिन गाउं में प्रवेस करते ही स्रिक्षा का मंदिन यानि गाउं का प्रात्मी की विद्याले की इस्ति यह है कि जिसकी हालत आप उपने टीवी स्क्रीन पर देख कर ही अंदाजा लगा सकते हैं कि इस गाउं का क्या विकास हुआ है विद्याले परिसर में भारी जल भराव बना रहता है जिसमें गिर कर बच्चे चोटिल होते रहते हैं स्कूल की पिछले कई सालों से मरमत और रंगाई पुताई नहीं कराई गई है कमरों की खिड़कियों से कोई भी अंदर बाहर आ जा सकता है क्योंकि कमरे की खिड़कियों में कोई अवरोध नहीं है यही हाल है शोचाले और रसोई घर का जहांपर सिफ और सिफ गंदगी के अलावा और कुछ भी नहीं दिखता ग्रामीडों का अरौप है कि ग्रामप्रधान के द्वारा गाउं के लोग से सौतेला विहवार किया जाता है साथ ही पुराने निर्मार कारे यों पर मरमत और रंगाई पुताई कर सरकारी धन में भी काफी हेर फेर की जाती है इसके अलावा लोगों को जो आवास दिये गए हैं वह भी मानक विहीन है आवासों का निर्माड सोयम ग्राम परधान द्वारा घटिया मैटेरियल से करवाया गया है आवास पूर्ण होने से पहले ही छटों और दिवारों में दरार पढ़ने लगी है जिसे कभी भी दुरघटना हो सकती है ग्रामिड वासियों ने नरेगा मस्दूरी की भी पोल खोल दी है ग्रामिडोंने बताया कि ग्राम सभा के कारे में दूसरे गाउं की लोगों ने भी कारे किया है तो सुन लिया आपने कि तीन साल से प्रधान ने इस गरीब जनता को एक फूटी कोड़ी भी नहीं दिया है गाउं के मुख्या ने साफ साफ कह दिया है कि हमारे पास पैसा नहीं है अब ऐसे में योगी जी आप ही बताईए कि आपके प्रधेश की इन गरीब मासूम जनता का क्या होगा जिसमें आपके सरकारी तंत्र से इन पे वार किया जा रहा है परशान किया जा रहा है गोद में बच्चे को लेकर अपने परिवार का दर्द बया करती इस बुजुर्ग महिला का कसूर क्या है क्या ये है कि ये गरीब है या फिर इसने गरीब घर में जन्म लिया है अगर ऐसा है तो हे सरकार अगर आपके प्रदेश में गरीब होना अभिसाप है तो आप प्रदेश के सभी चौराहों पर हर दिवालों पर गली के हर नुकड़ों पर लिखवा दीजिए कि आप गरीब हैं आपको सुविदा नहीं दे सकते हम सिर्फ आप से वोट लेंगे और राज भोगेंगे समझा दीजिए आप अपने उस बनकटवा के ग्राम प्रदान को जो ताना शाही दिखा रहा है जो अपने चौखट से पिछले तीन सालों से एहका कर भगा दे रहा है कि हमारे पास एक पैसा भी नहीं है चलिए अब आपको स्रावस्ति के डियम साहब से मिलवाते हैं जो गाओं के विकास पर क्या कह रहे हैं आप अहीं सुन लीजिए चलिए ठीक है डियम साहब और मुख्य मंत्री योगी जी हम भी आपके बात को मान लेते हैं और देखते हैं कि आखिर कब तक इन गाओं वासियों के समस्या का समाधान होता है और विकास का दंस जेल रहे बनकटवा कब बनता है विकास का परिचायक कुम विकास का समाधान है